अस्सलाम वालेकुम dear students. Matric course code 221 compulsory English two की unit नंबर वन है talking about shopping. Talking about shopping का मतलब होता है ख़रीदो फरोख्त के बारे में बातचीत करना। टॉकिंग बातचीत करना, अबाउट के बारे में, Shopping ख़रीदो फरोख्त, ख़रीदो फरोख्त के बारे में बातचीत करना। तो ये यूनिट शुरू होती है एक पैराग्राफ एक पैराग्राफ से। तो इस पैराग्राफ में राइटर क्या कहता है? राइटर कहता है कि हमें ख़रीदो फरोख्त के लिए जाना जो है ये हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा है। लोग खाने पीने की अशिया ख़रीदने जाते हैं, जैसा कि गोश्त, सब्ज़ियाँ, फल और खुश्क राशन जैसा कि नमक, मिर्च मसाले, दालें, चावल, चीनी वगैरह। और घर के ज़रूरी सामान के लिए कपड़े धोने का साबुन, नहाने का साबुन, दांत साफ़ करने वाली पेस्ट, बाल धोने के लिए शैम्पू वगैरह। तो हम सब ही को ख़रीदो फ़रोख्त के लिए जाना पड़ता है, जैसा कि कपड़ों, ज़ेवरात, जूते, श्रृंगार का सामान और ज़ाती ज़ेबाइश की चीज़ों के लिए लोगों को बुनियादी ज़रूरत की अद्वियात भी ख़रीदना पड़ती हैं। और इसके अलावा फ़र्नीचर और बहुत सी दीगर अशिया भी हम ख़रीदते हैं जो कि हमारे घरों के लिए बहुत अहम होती हैं। तो इस यूनिट में आप सीखेंगे कि ख़रीदो फ़रोख्त के बारे में बातचीत किस तरह करनी है और किस तरह अपनी ज़रूरत की अशिया के बारे में पूछना है। यानी कि अगर आपको कहीं ख़रीदो फ़रोख्त करना करना पड़ जाए तो आप किस तरह ख़रीदो फ़रोख्त करेंगे, किस तरह के सेंटेंस बोलेंगे, किस तरह के वर्ड्स इस्तेमाल करेंगे और किस तरह बातचीत करेंगे। इस यूनिट में हमने यही सीखना है कि Shopping कैसे करनी है, मुख्तलिफ़ चीज़ों की Shopping मुख्तलिफ़ जगहों पे जाके किस तरह कर, करनी है, इस यूनिट में हमने सीखना है। तो राइटर कहता है कि आगे बढ़ने से पहले आप ज़रा सोचें और जो अशिया आप अपने लिए ख़रीदते हैं उनकी एक फ़हरिस्त तैयार करें और ये भी लिखें कि कौन सी दुकानों से आप ये अशिया ख़रीदते हैं। नीचे उन्होंने दिया है कि थिंग्स I need, जिन चीज़ों की आपको ज़रूरत है वो उनकी एक लिस्ट बनाएं। लेफ़्ट साइड पे shops I need to visit, और वो चीज़ें किस किस्म की शॉप्स से मिलती हैं उनका नाम भी लिखें। ये पेपर में भी आपको आ सकता है, पूछा जा सकता है कि इस तरह की एक लिस्ट बनाएं कि आपको आमतौर पर किस तरह की चीज़ों की ज़रूरत होती है और वो चीज़ें किस किस्म की दुकानों से मिलती हैं। मिसाल दी गई है पहली, Cotton material for kurta, kurta के लिए कॉटन का कपड़ा जो है आपको ज़रूरत होती है, तो आप किस किस्म की शॉप से ख़रीदेंगे? यानी कि किसी कपड़े वाले शॉप से ख़रीदेंगे। जैसा कि उन्होंने मिसाल दी है, ला फैब्रिका क्लॉथ शॉप एक कपड़े की दुकान का नाम है। आगे आपको और कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है वो मैं बोलता हूँ, आप लिख लें और इसको ज़हन में भी रख लेना। इसके अलावा आपको शूज़ की ज़रूरत होती है, नंबर टू पे शूज़ आ जाएंगे, तो ये किसी भी आगे किस शॉप से मिलेंगे, किसी शूज़ वाली दुकान से मिलेंगे। शूज़ वाली किसी दुकान का नाम लिख लें, मिसाल के तौर पर अर्बन सोल स्टोर, इस तरह लिख लें। तीसरी चीज़ आप लिख लें वाटरमेलन एंड ऑरेंजेस, तरबूज और किन्नू, तो ये किसी फ्रूट वाली दुकान से मिलेंगे, बिलाल फ्रूट शॉप लिख लें। मेडिसन्स, अदवियात, अदवियात की आपको ज़रूरत होती है, ये किस किस्म की शॉप से मिलेंगे, फजल दीन केमिस्ट्स लिख लें। मीट, मीट की आपको ज़रूरत होती है, तो गोश्त यानी कि, तो ये दी बूचर शॉप, ये आपको बूचर शॉप से मिलेगा। तो इस तरह आप ये लिस्ट बना लें, अगर इस तरह का अगर क्वेश्चन पेपर में आ जाए तो आप उसको आसानी से हल कर सकें। नेक्स्ट है let's let us listen to a conversation between a mother and her daughter. Asma who is the mother and Bisma who is the daughter have invited some guests for tea. They are in the kitchen getting the food ready and are discussing about the things they have and things they need. तो अब हम एक माँ और बेटी के दरमियान होने वाला मुकालमा जो है वो पढ़ते हैं। अस्मा माँ है और बिस्मा उसकी बेटी है और उन्होंने चाय पर कुछ मेहमान बुलवाए हुए हैं। वो दोनों बावर्ची खाने में खाना तैयार कर रही हैं और आपस में बातचीत कर रही हैं कि कौन कौन सी चीज़ें उनके पास मौजूद हैं और कौन सी चीज़ें उनको चाहिए। तो नीचे डायलॉग है उनके, ये देखते हैं वो किस तरह बातचीत कर रही हैं, कैसे वो इजहार करती हैं कि उनको कौन कौन सी चीज़ें उनके पास हैं और कौन कौन सी चीज़ें उनको चाहिए। अस्मा जो है, जो माँ है, वो कह रही है बेटी को, Now do we have anything we need for the fruit chaat? क्या अब अब क्या हमारे पास फ्रूट चाट बनाने के लिए सब कुछ है? तो बिस्मा जो उसकी बेटी है वो कहती है, Well let me see, we have a dozen apples, two dozen bananas and some grapes, but we don't have any peaches. कहती है मुझे देख लेने दें, हमारे पास दर्जन सेब हैं, दो दर्जन केले हैं और थोड़े से अंगूर हैं, लेकिन हमारे पास आड़ू नहीं हैं।
आगे अस्मा कहती है, Are there any carrots and cucumbers for the salad? क्या सलाद के लिए गाजरें और खीरे हैं? बिस्मा कहती है, Few but we don't need many, I think these are fine. थोड़े से हैं लेकिन हमें और नहीं चाहिए, मेरे ख्याल से इतने ही काफ़ी हैं। मैं साथ साथ उर्दू भी बोल कर रहा हूँ इसकी ताकि आपको समझ आ रहा आ जाए कि क्या बातचीत हो रही है माँ और बेटी के दरमियान। अस्मा कहती है, How much milk is there for the kheer? खीर के लिए, खीर बनाने के लिए दूध कितना है? Only a little, we need at least a little a litre more. थोड़ा सा है, हमें कम अज़ कम एक लीटर और चाहिए होगा। अस्मा कहती है, Is there anything else we need? Can we send someone to the market? इसके अलावा और कुछ चाहिए हमें? क्या हम किसी को दुकान पर भेज सकते हैं? बिस्मा कहती है, We need four bottles of Pepsi, a tin of cooking oil and two packets of jelly. हमें चार बोतलें पेप्सी की, एक कनस्तर घी का और दो डब्बे जेली के चाहिए। इसी डायलॉग की बुनियाद पे ये एक्सरसाइज नंबर वन है। इसमें कहता है कि after listening to recorded text one, can you remember what things Asma and Bisma have and they still need? Write the names of the items in correct columns. Things they have. कहता है कि मुकालमा सुनने के बाद आपको याद है कि अस्मा और उसकी बेटी बिस्मा के पास कौन सी अशिया हैं और कौन सी उनको चाहिए। ये कॉलम्स में आपने लिखी है। थिंग्स they have यानी कि जो चीज़ें उनके पास हैं वो इधर लिखें और थिंग्स they need और जिन चीज़ों की उनको ज़रूरत है वो दूसरे कॉलम में लिखें। तो जो चीज़ें उनके पास हैं हमने पढ़ा है ऊपर मैं बोलता हूँ, अगर आपने यहाँ लिखना है तो लिख लें, वरना ज़हन में रख लें कौन सी चीज़ें उनके पास हैं। उनके पास एप्पल्स हैं, बनानास हैं, ग्रेप्स, कैरेट्स और कुकम्बर्स हैं। किन चीज़ों की उनको ज़रूरत है? थिंग्स they need. उनको मिल्क, पेप्सी, कुकिंग ऑयल और जेली की ज़रूरत है। Here is another dialogue between a shopper and a salesman. Listen to their conversation and notice how the shopper is asking or requesting for things he need. तो यहाँ पर एक और मुकालमा है एक ख़रीदार और सेल्समैन के दरमियान। उनकी गुफ्तगू को सुने और गौर करें कि गाहक जो है सेलमैन से अपनी ज़रूरत की अशिया के बारे में किस तरह पूछ रहा है।
सेल्समैन यानी सेल्समैन जो चीज़ें बेच बेचने वाला है वो कहता है अस्सलाम वालेकुम can I help you कहता है कि अस्सलाम वालेकुम क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? शॉपर यानी जो Shopping करने जाता है, जो Shopping कर रहा होता है बंदा, उसको कहते हैं शॉपर। शॉपर कहता है I would like a carton of mango juice please मुझे आम के जूस का एक कार्टन चाहिए। Salesman sorry I don't have mango juice but I do have orange juice कहता है कि माफ़ कीजिए, मेरे पास आम का जूस तो नहीं है, लेकिन किन्नू का जूस दस्तयाब है। शॉपर कहता है one carton of orange juice and one litre packet of Haleeb milk please ताकि मेहरबानी करके आप एक कार्टन किन्नू के जूस का और एक डब्बा एक लीटर हलीब के दूध का दे दें। Salesman here's the juice but sorry again I have sold off the last packet of milk just now. How about milk pack? It's quality equal it's equally good. ये रहा आपका जूस, लेकिन माफ़ कीजिए मैंने दूध का आखिरी डब्बा बिल्कुल अभी फ़रोख्त किया, वैसे मिल्क पैक चलेगा वो भी वैसा ही है। शॉपर कहता है Fine a jar each of coffee and strawberry jam and a large tin of pineapples please. कहता है कि ठीक है, एक मर्तबान कॉफ़ी, एक स्ट्रॉबेरी जाम और एक बड़ा कनस्तर अनानास का भी दे दें। Salesman here they are anything else ये रहा आपका सामान, और कुछ चाहिए आपको? शॉपर कहता है yes could you also give me a kilo of pistachios raisins and almonds जी हाँ, क्या आप मुझे एक किलो पिस्ता, किशमिश और बादाम दे सकते हैं? Salesman sorry I don't sell dry fruits माफ़ कीजिएगा मैं मेवा जात नहीं बेचता। Shopper well that's about it. Oh yes could you please also give me a tin of Pak Pure desi ghee. चले यही काफ़ी है। और हाँ, क्या आप मेहरबानी करके एक कनस्तर पाक प्योर देसी घी का भी दे सकते हैं? Salesman of को of course a tin or two यकीनन एक या दो। शॉपर कहता है अ लार्ज टीन प्लीज़ एक बड़ा टीन दे दें।
नीचे एक्सरसाइज नंबर टू है, कहता है कि कन्वर्सेशन जो है सेल्समैन और ख़रीदार के दरमियान आपने सुनी है। तो नीचे उन्होंने कुछ चीज़ों के नाम लिखे हुए हैं, कहते हैं बताएं कि कौन सी चीज़ें जो हैं वो शॉपर ने, Shopping करने वाले ने, ख़रीदार ने ख़रीदी हैं, इनमें से कौन सी चीज़ें ख़रीदी हैं। तो इनमें से मैं बताता हूँ आपको कौन सी चीज़ें उसने ख़रीदी हैं, उस पर आप टिक लगा लें। इसमें से उसने कॉफ़ी ख़रीदी है, देसी घी, जैम, मिल्क और पाइनएप्पल्स। ये चीज़ें जो हैं इन पे आप टिक लगा लें, ये चीज़ें उसने ख़रीदी हैं इस डायलॉग में। कहता है कि in the above two dialogues the speakers mention things in different quantities. Listen and read the dialogues again and write the correct quantities of the things. ताकि ऊपर हमने दो डायलॉग पढ़े हैं, एक पहला पढ़ा है और एक बाद में दूसरा पढ़ा है। पहला अस्मा और उसकी बेटी बिस्मा के दरमियान और दूसरा जो सेल्समैन और शॉपर के दरमियान। दो डायलॉग हमने पढ़े हैं। कहते हैं दोनों में मुख्तलिफ़ चीज़ों की मुख्तलिफ़ तादाद बताई गई है, तो उनको कहता है कि दोबारा आप देखें और सुनें और पढ़ें और उन अशिया की दुरुस्त मकदार लिखिए। एप्पल्स की कितनी मकदार का जिक्र हुआ है? ए डज़न। मैं आपको बताता हूँ, आप इसको फिल कर लें। A dozen apples, a litre of milk, four bottles of Pepsi, चौथा है a tin of cooking oil, पांचवा टू पैकेट्स ऑफ जेली, छठा a carton of mango juice, सातवां ए जार ऑफ कॉफ़ी और आठवां a kilo of pistachios. Now let us repeat some of the key expressions from the two dialogues. These expressions are divided into expressions of quantity and expressions of request. अब राइटर कहता है कि हमने पीछे जो डायलॉग्स पढ़े हैं, दो किस्म के डायलॉग्स, उनमें जो एक्सप्रेशंस इस्तेमाल किए गए हैं, जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, जो इजहारात हुए हैं, यानी किस तरह इजहार किया गया है अपने ख्यालात का, उन एक्सप्रेशंस को, उन इजहारात को हम दो किस्मों में डिवाइड कर सकते हैं। दो किस्म के इजहारात हुए हैं, एक्सप्रेशंस का इस्तेमाल हुआ है। पिछले दोनों मुकालमों में दो किस्म के एक्सप्रेशंस इस्तेमाल हुए हैं, दो किस्म की लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है। तो वो दो किस्म के इजहारात जो हैं, एक्सप्रेशन जो है, वो एक है expressions of quantity and expressions of request, यानी कि एक तरह के फ़िक्रे वो हैं जिनमें मकदार का ज़िक्र है, क्वांटिटी का ज़िक्र है, और दूसरी तरह के एक्सप्रेशन वो हैं जिनमें रिक्वेस्ट की गई है। दो तरह के एक्सप्रेशन का इस्तेमाल हुआ है इन दोनों डायलाग में। मिसाल के तौर पर एक्सप्रेशन ऑफ रिक्वेस्ट में कौन किस किस्म के फ़िक्रे इस्तेमाल हुए हैं, जैसा कि आपकी बुक में लिखा हुआ है, Can I help you, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। इसमें रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है। Can you please give me a kilo of pistachios, क्या आप मेहरबानी करके एक किलो पिस्ता दे सकते हैं। Could you also give me a tin of Pak pure ghee, क्या आप मुझे एक कनस्तर पाक प्योर घी का दे सकते हैं। ये एक्सप्रेशन ऑफ रिक्वेस्ट इनको कहते हैं, जिनमें कोई रिक्वेस्ट की गई हो। उसके बाद कहता है कि एक्सप्रेशन ऑफ क्वांटिटीज़ है, यानी ऐसे एक्सप्रेशन जिनमें क्वांटिटी का जिक्र हो, मकदार का, चीज़ों की मकदार का जिक्र हो, जैसा कि we have a dozen apples, we don't have any peaches, we don't need many, there are there any carrots, how much milk is there, is there anything else we need, we need four bottles of Pepsi, a tin of cooking oil, a tin of pineapples, a jar of strawberry jam, two packets of jelly, I would like a carton of mango juice please, one litre packet of milk. तो ये सारे एक्सप्रेशंस ऑफ क्वांटिटी है। नेक्स्ट एक्सरसाइज फोर है, Here are the names of different items, write each item in its respective box according to its quantity. कहता है कि इधर कुछ अशिया के नाम दिए हुए हैं, तो इन अशिया को उनके मुतल्लिका कॉलम में लिखें। जैसा कि कैंस, कैंस के नीचे आ जाएगा कुकिंग ऑयल, कुकिंग ऑयल का कैन होता है। बॉटल्स के नीचे आ जाएगा, ये आपको पेपर में भी आ सकता है, एग्ज़ाम में आ सकता है कि ये चीज़ें दी गई दी गई हैं, इनको इनके मुतल्लिका कॉलम जो है उसमें लिखें। तो बॉटल्स में आ जाएगा सोडा, वाइनगार, कफ सिरप, डिटोल, इन चीज़ों की बॉटल्स होती हैं। ये इनके नीचे लिख लें आप, उनको ज़बानी भी याद रख लें कि कैंस के नीचे कौन सी चीज़ें आएंगी, बॉटल्स के नीचे कौन सी चीज़ों के नाम आएंगे, जार्स के नीचे और बॉक्सेस के नीचे कौन सी चीज़ों के नाम आएंगे।
आगे है जार्स। जार्स किन चीज़ों के जार्स होते हैं? मर्तबान, coffee, apple jam, pickles, marmalade, नारंगी का मुरब्बा जो होता है उसको कहते हैं। तो ये हो जाएंगे जार्स के नीचे। आगे है boxes, cereal, ice cream, biscuit, pencils, jewellery, chocolate, thread, इनके होते हैं बॉक्सेस। तो इस तरह इनको तरतीब वाइज आपने लिख लेना है। नेक्स्ट है जी नाउन की अक़साम। ये क्वेश्चन जो है ये इस यूनिट में सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपके लिए। इसको आपने गौर से सुनना है और जो चीज़ें याद करने वाली हैं और याद कर लेनी है, जो लिखने वाली हैं वो लिख लेनी है। नाउन, पहले तो हमको पता होना चाहिए कि नाउन क्या है। इसमें नाउन, नाउन की अक़साम है। नाउन किसी भी शख्स, चीज़ या जगह के नाम को हम नाउन कहते हैं, जिसको हम उर्दू में इसम कहते हैं। तो यहाँ हमने पढ़ना है there are different kinds of noun. Noun की अक़साम। पहली किस्म है नाउन की प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन पहली किस्म को हम कहते हैं प्रॉपर नाउन। इसमें ख़ास या इसमें मारफा इसको उर्दू में कहते हैं, यानी किसी ख़ास, किसी ख़ास शख्स, जगह, can be the name of a person, place, animal, day, month, occasion and begin with the capital letter. ये तारीफ़ आपने याद कर लेनी है, या इससे भी आसान, it, it can be the name of a person, place, animal, day, month, occasion. ये तारीफ़ आपने याद कर लेनी है इसकी। अगर आपको इसकी डेफिनेशन लिखने को आ जाए कि प्रॉपर नाउन की डेफिनेशन लिखें तो आपने ये लिख देनी है, ठीक है ना। किसी ख़ास शख्स, जगह या चीज़ के नाम को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। किसी ख़ास शख्स, चीज़ या जगह के नाम को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। मिसाल के तौर पर अली एक ख़ास बंदे का नाम है, या डे का नाम फ्राइडे है, एक ख़ास जगह का नाम लाहौर है। इस तरह इनको हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। तो इसी प्रॉपर नाउन की बुनियाद पे एक्सरसाइज नंबर फाइव है। Read the proper nouns given in the box, write each proper noun in its correct column. ये कुछ प्रॉपर नाउन्स दिए गए हैं, नीचे इनको हमने इनकी ठीक जो कॉलम है उसमें लिखना है, यानी कि इन प्रॉपर नाउन्स में पर्सनस कौन से हैं, प्लेसेस कौन सी हैं, एनिमल कौन से हैं, डे मंथ या ओकेजन कोई भी मौका जो है। डे दिन, मंथ महीना, महीने का नाम है, दिन का नाम है या किसी मौके, ख़ास मौके का नाम है तो उसको इसके नीचे लिखना है। इस तरह का सवाल आपको पेपर में भी आ सकता है। तो पर्सन, पर्सन कौन है, कौन से हैं, उनका नाम पर्सन्स का जो है वो पर्सन के नीचे हम लिखेंगे। तो हम पहले पर्सन को देख लेते हैं। इसमें पहले है जी पर्सन का नाम है जी मोहम्मद अली आएगा पर्सन के नीचे। डेल कंप्यूटर पर्सन के नीचे आएगा। चिकन हलीम पर्सन के नीचे। सारा, मिस्टर सलमान, पाम ऑयल, ये हो जाएंगे पर्सन के नीचे प्रॉपर नाउन्स। प्लेस, प्लेस का जिक्र है जी इसमें Constitution Avenue, Chaklala airport, Osmania restaurant, English book house, Hamdard university, बर्ज बर्गर पॉइंट। एनिमल के कौन से नेम्स हैं इसमें? पेंगुइन, आईबैक्स, डायनासोर, पांडा। आगे डे मंथ और ओकेजन में है ईद उल फितर, जनवरी, रमज़ान, इंडिपेंडेंस डे, संडे और फ्राइडे। नेक्स्ट है जी कॉमन नाउन्स। कम पहले हमने पढ़ा प्रॉपर नाउन, उसके बाद common noun. Common noun proper noun होता है किसी ख़ास शख्स, चीज़ या जगह के नाम को हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। तो कॉमन नाउन किसी आम शख्स, चीज़ या जगह के नाम को हम कॉमन नाउन कहते हैं। Are nouns which do not have names, for example chair, city, girl. ये किसी ख़ास चीज़ के नाम नहीं होते कॉमन नाउन्स, किसी आम शख्स, चीज़ या जगह के नाम को, ख़ास नहीं इसमें आम। मिसाल के तौर पर book, chair, boy, city, girl, ये किसी ख़ास चीज़ के नाम नहीं है। चेयर कोई भी हो सकती है, सिटी कोई भी हो सकती है, गर्ल कोई भी हो सकती है, कोई ख़ास नहीं। तो इसको हम कहते हैं कॉमन नाउन्स। इसकी आपने तारीफ़ भी याद कर लेनी है और मिसालें जो साथ हैं वो भी याद कर लेनी है, ज़ुबानी याद होनी चाहिए आपको। उसके बाद कलेक्टिव नाउन्स।
कलेक्टिव नाउन्स कलेक्शन से, यानी जिसमें ज़्यादा चीज़ें हों, और और nouns which name a group of things, for example a bunch of flowers, a pack of cards, यानी कि ऐसे नाउन्स जिनमें ग्रुप ऑफ थिंग्स हों, चीज़ों का ग्रुप हो, जिसमें चीज़ों का ग्रुप हो, जिस लफ्ज़ में, जिस नाउन में, उसको हम कहते हैं collective noun. Bunch of flowers यानी फूलों का एक गुलदस्ता जो है, जैसे पैक ऑफ कार्ड्स, कार्ड्स का एक पैक, उसको हम कहेंगे, इनको हम कहेंगे कलेक्टिव नाउन्स। उसके बाद है countable, countable nouns. Countable count से, यानी जिन नाउन्स को गिना जा सकता है, जिन चीज़ों की गिनती की जा सकती है, उनको हम कहते हैं काउंटेबल नाउन्स। मसलन एग्स है, अंडों को हम गिन गिन सकते हैं, एक है, दो है, तीन है, दर्जन है। ग्लासेस, ग्लासेस जो हैं, ग्लास जो होते हैं उनको हम गिन सकते हैं। कॉपीज़, कॉपीज़ जो हैं उनको हम गिन सकते हैं। तो जिन चीज़ों को हम गिन सकते हैं उनको हम कहेंगे काउंटेबल नाउन्स। अनकाउंटेबल नाउन्स, जिन चीज़ों को, जिन नाउन्स को हम काउंट नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते, उनको हम कहते हैं uncountable nouns. For example water, sugar, petrol. पानी को हम गिन तो नहीं सकते, शुगर को गिन तो नहीं सकते, पेट्रोल को गिन नहीं सकते। अनकाउंटेबल ये हो गए अनकाउंटेबल नाउन्स। तो आपने ये सारे ज़बानी याद रखनी है, इनकी डेफिनेशंस और इनकी मिसालें भी अगर पेपर में आ जाए तो आप, ताकि आप इसको आसानी से हल हल कर सकें। This is very important question, very important topic for your exams. नीचे कुछ मज़ीद एग्जांपल्स दी गई हैं इन किस्मों की, इन नाउन्स की किस्मों की जो हमने पढ़ी हैं। कॉमन नाउन्स है, जिस तरह कॉमन नाउन्स में plant, liquid, cinema. Collective nouns में herd of elephants, flock of birds, chain of stores. Countable nouns में books, scissors, cards. Uncountable nouns में वाटर, फ्लोर, एयर। मज़ीद एग्जांपल्स दी गई हैं। एक्सरसाइज नंबर फाइव है, here is a list of nouns. Separate countable nouns and uncountable nouns and write each in the respective columns.
कहता है कि लिस्ट दी गई है नाउन्स की, काउंटेबल नाउन्स की और अनकाउंटेबल नाउन्स की। तो आप जो है इस लिस्ट में आपने अलहदा अलहदा करने हैं काउंटेबल नाउन्स और अनकाउंटेबल नाउन्स। यहाँ नीचे कॉलम बना दिए गए हैं। कहता है कि इसमें आपने लिखने हैं काउंटेबल नाउन्स और अनकाउंटेबल नाउन्स। तो काउंटेबल नाउन्स में हो जाएंगे biscuits, mangoes, boys, vegetables, cards. और अनकाउंटेबल नाउन्स में हो जाएंगे milk, petrol, tea, juice, beef, flour, hair etcetera. इस तरह आपने इनको अलहदा अलहदा कर लेना है और इनको ज़हन में भी रख लेना है। इसके अलावा काउंटेबल नाउन्स में हो जाएगा potatoes, onions, clothes, biscuits, pins, plants. और अनकाउंटेबल नाउन्स में हो जाएगा pudding, salt, petrol, flour, hair, tea, butter, cream वगैरह वगैरह। अब हम नेक्स्ट देखते हैं। हम एक एक चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं ताकि आपकी कोई चीज़ स्किप ना हो, आपको हर चीज़ की अंडरस्टैंडिंग हो और आपकी तैयारी जो है वो अच्छी हो जाए, कोई चीज़ स्किप ना हो और आपके मार्क्स भी अच्छे आ जाएंगे। अच्छा, नेक्स्ट राइटर कहता है कि let us once again repeat some of the expressions from the first dialogue that was between Asma and Bisma. कहता है कि फर्स्ट डायलॉग जो था अस्मा और बिस्मा के दरमियान, उसको हम देखें तो उसमें कुछ अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, जैसा कि any, few, many, much, a little, at least, anything. ये सामने आपको ये अल्फाज नज़र आ रहे हैं। तो कहता है कि हम let us now understand where we can use. तो अब हम समझते हैं कि हम कहाँ पे some, any, many, lot of, lots of and a few, ये अल्फाज जो है we use all these word in sentences which have a countable noun. तो उन सेंटेंसेस में हम ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जिसमें काउंटेबल नाउन्स का इस्तेमाल हो। We have some good books, books जो है काउंटेबल नाउन है तो इसमें सम का इस्तेमाल हुआ है। एप्पल्स काउंटेबल है तो इसमें एनी का इस्तेमाल हो। इसी तरह many girls, a few shirts, a lot of fresh vegetables, a lot of oranges. तो ये अल्फाज जो हैं some, any, many, lot of, lots of and a few उन सेंटेंसेस में इस्तेमाल होंगे जहाँ पे काउंटेबल नाउन्स का इस्तेमाल है। उसके बाद इस्तेमाल है some, much, any, a little, a lot of and lots in sentences that have uncountable. तो ये अल्फाज जो हैं ये उन सेंटेंसेस में इस्तेमाल होंगे जहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन है। सम मिल्क, मिल्क जो है अनकाउंटेबल है, इसको गिना नहीं जा सकता। शुगर अनकाउंटेबल है, पेट्रोल अनकाउंटेबल है, वाटर, ऑयल, इस तरह के अल्फाज जो हैं अनकाउंटेबल हैं, तो इनमें ये अल्फाज इस्तेमाल होंगे। नीचे इन्हीं की बुनियाद पे एक्सरसाइज नंबर सेवन है। Now put some or any into each gap. खाली जगह है, इनमें आप ने सम का इस्तेमाल करना है या एनी का इस्तेमाल करना है। ये एक्सरसाइज आपने जहन में रखनी है, हो सकता है पेपर में आ जाए। I have flour in the bag, some, some flour in the bag. आगे पॉइंट टू है, we don't have any butter, there are some mangoes in the fridge, I want some rupees, S O M E, some rupees to buy stamps. Is there any petrol in the car? Are there any rude people in our group? Are there some dirty plates in the sink? The gardener needs some fertilizer for the plants. I need some new plants for the house. Do you have some salt? इस तरह ये एक्सरसाइज जो है हल होगी। खाली जगह में जो अल्फाज बताए हैं वो आपने लिख लेने हैं और उनको याद भी रखना है पेपर के लिए। इसी तरह की एक्सरसाइज नंबर एट है। एक्सरसाइज नंबर एट है put much, many and lot of into each blank. खाली जगह में आपने much, many and lot of लगाना है। Have you got a lot of homework? A lot of homework. We don't need much money to start business. There are many new restaurants open in this area.
The office is quiet. There isn't a lot of activity these days. There is a lot of inflation in the country these days. There are many girls in the class. We need a lot of more tins of oil for this shop. इस तरह एक्सरसाइज एट जो है आप हल करेंगे इसको और ज़ुबानी याद भी रखेंगे। नेक्स्ट एक्सरसाइज नंबर नाइन है। इसमें राइटर कहता है कि कुछ दोस्त अहबाब जो हैं वो ख़रीदारी करने मुख्तलिफ़ दुकानों पर जाते हैं और मुख्तलिफ़ अशिया ख़रीदते हैं। उनकी ख़रीदारी से दुकान का सही अंदाज़ा लगाएं। ख़रीदारी से दुकान का सही अंदाज़ा लगाएं। ऊपर दुकानें जो हैं उनके नाम लिखे हुए हैं। यही नाम हमने ये जो नीचे फ़िक्रे लिखे हुए हैं इनसे अंदाज़ा लगाना है कि वो कहाँ पे गए हैं। Can I have twelve five rupees stamps please. तो स्टैम्प्स कहाँ से मिलती हैं हमें? स्टैम्प्स मिलती हैं पोस्ट ऑफिस से। तो इसके आगे हम पोस्ट ऑफिस लिखेंगे कि वो पोस्ट ऑफिस गए हुए हैं। Could you please tell me how much a bottle of vinegar costs? क्या आप मेहरबानी करके बता सकते हैं कि सिरके की बोतल कितने की है? तो सिरके की बोतल कहाँ से मिलती है? डिपार्टमेंटल स्टोर से। इसके सामने हम लिखे डिपार्टमेंटल स्टोर, डिपार्टमेंटल स्टोर पे गए हुए हैं वो। Excuse me, do you have the latest book written by Amjad Islam Amjad? कि माफ़ कीजिए, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपके पास अमजद इस्लाम अमजद की नई किताब दस्तयाब है? तो किताबें कहाँ से मिलती हैं? बुक शॉप से। इसके सामने हम बुक शॉप लिखेंगे। ऐसे can I please have two packets of Disprin? Disprin कहाँ से मिलती है? केमिस्ट की, केमिस्ट के पास। आगे है excuse me, could you please show me that red cotton fabric on the shelf? तो कपड़ा कहाँ से मिलता है? क्लॉथ शॉप से। क्लॉथ शॉप लिखेंगे हम। Do you have yesterday's Dawn and the Nation? अखबार किससे पास से मिलती है? न्यूज़ एजेंट के पास से। Can I have some chicken sandwiches and a two pound cheese cake please? ये सैंडविचेस वगैरह और केक कहाँ से मिलते हैं? बेकरी से। इसके सामने आप बेकरी लिखेंगे। Can I please have some fresh ground up plums?
तो क्या आप मुझे थोड़े ताज़ा और बड़े आलू बुखारा के पौधे मिल सकते हैं? ये कहाँ से? नर्सरी से। इसके सामने हम नर्सरी लिखेंगे। Could you please give me four meters of thick electric wire, two sockets and two bulbs? क्या मुझे चार गज मोटी बिजली की तार, दो सॉकेट और दो बल्ब दे सकते हैं? तो ये चीज़ें कहाँ से मिलती हैं? हार्डवेयर शॉप से। इसके सामने हम हार्डवेयर शॉप लिखेंगे। तो इस तरह ये जो क्वेश्चन है ये भी आपने जहन में रखना है। इस तरह के क्वेश्चन पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट हम देखते हैं, यहाँ एक लिस्ट, चीज़ों की लिस्ट जो है ये मिसेस अस्मा इकबाल ने लिखी है। इसको पढ़ने के बाद, इस लिस्ट को पढ़ने के बाद एक्सरसाइज नंबर टेन है इसी की बुनियाद पे, ताकि हर चीज़ को उस लिखें कि वो किस जगह से मिलेगी। वो चीज़ों के नाम लिखे हैं मिसेस अस्मा इकबाल ने और हमने बताना है कि वो चीज़ें किस किस दुकान से मिलेंगी। तो ग्रोसर शॉप जो है वहाँ से जो चीज़ें मिलेंगी वो मैं बोलता हूँ, आप इसके नीचे ग्रोसर के नीचे लिख लें, ताकि अगर पेपर में इसी तरह का ये आ जाए कि ये चीज़ें बताएं किस किस शॉप से मिलेंगी, किस किस बंदे के पास से मिलेंगी, तो आप उसको लिख सकें। तो ग्रोसर के पास से मिलेगी six bars of soap, basmati rice और एग्स, ये चीज़ें ग्रोसर के पास से मिलेगी। आगे बूचर के पास मिलेगी मटन, बीफ और चिकन। आगे बेकर आ गया, बेकर में योगर्ट, मिठाई, fresh milk, bread, butter, jam. Stationer के पास से ग्लू, एनवलप्स। डिपार्टमेंटल स्टोर से मिलेगा washing powder, phenyl, soaps, dustbins, plant और जार्स। तो इन चीज़ों को आपने ज़हन में रख लेना है। नेक्स्ट है जी, when we want someone to do something for us, we normally make a request. There are many different ways of making request, but each time our expression depends on the person we are talking to or making a request to. If we are making a request to someone senior in age and status, we need to be formal and polite.
When we are making a request to someone who is friend, a colleague or someone who is of the same age and status, then we are informal in our express, expression. तो राइटर कहता है कि जब हमने जब हम किसी दूसरे से अपने इस्तेमाल के लिए कोई चीज़ मांगते हैं या कोई काम करने के लिए कहते हैं तो हम मुहज़्ज़ब तरीके से हम गुजारिश या दरख्वास्त करते हैं। मिसाल के तौर पर हम कहेंगे, माफ़ कीजिएगा, क्या मैं आपका कंप्यूटर इस्तेमाल कर सकता हूँ? या प्लीज़ दरवाज़ा बंद कर दीजिए। दरख्वास्त या रिक्वेस्ट करने के मुख्तलिफ़ अंदाज़ हो सकते हैं। मसलन जब हम अपने बड़ों या किसी अजनबी से दरख्वास्त करते हैं तो हम मुअद्दबाना अंदाज़ अख्तियार करते हैं। इसको हम फार्मल या रस्मी अंदाज़ कह, कहते हैं। फार्मल या रस्मी अंदाज़ कहते हैं रिक्वेस्ट करने का। लेकिन जब हम किसी दोस्त, साथी या हम उम्र से कोई काम कहते हैं तो हम बेतकल्फ़ी वाला अंदाज़ अख्तियार करते हैं। इसको हम इनफार्मल या गैर रस्मी अंदाज़ कहते हैं। यानी दरख्वास्त करना जो है वो दो तरीके से हम दरख्वास्त कर सकते हैं। उसको हम फार्मल रिक्वेस्ट और इनफार्मल रिक्वेस्ट करते हैं। फार्मल रिक्वेस्ट में हम मुअद्दबाना अंदाज़ अख्तियार करते हैं। हम जब हम किसी सीनियर से या अजनबी से जिसको हम जानते नहीं दरख्वास्त करते हैं तो हम बड़े इज़्ज़त के साथ करते हैं। लेकिन जब हम किसी अपने जानने वाले दोस्त से करते हैं तो हम बेतकल्फ़ी वाला अंदाज़ अख्तियार करते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि हम फार्मल रिक्वेस्ट जो है वो किस तरह की जाती है, किस तरह के फ़िक्रे उसमें इस्तेमाल होते हैं, किस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल होती है, किस तरह के एक्सप्रेशन इस्तेमाल होते हैं, किस तरह के वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं। तो मिसाल के तौर पर फार्मल रिक्वेस्ट जो है उसकी मिसालें लिखी हुई हैं। Sorry to bother you, could you please help me search these books from the library. आपको तकलीफ़ देने पर माज़रत, क्या आप लाइब्रेरी में से ये किताबें तलाश करने में मेरी मदद करेंगे? दूसरी मिसाल है, will you please do me a favour, could you please lend me five thousand rupees. Please क्या क्या आप मेरा एक काम करेंगे? बराए मेहरबानी क्या आप मुझे पाँच हज़ार रुपये उधार दे सकते हैं? तीसरी है जी आई होप, तीसरी है excuse me, can you please tell me where I can get some Pakistani music cassettes. माफ़ कीजिए, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि पाकिस्तानी मौसीकी की कुछ कैसेटें मुझे कहाँ से मिल सकती हैं?
I hope you don't mind and my asking but could you please drop me at the airport. उम्मीद है कि आप मेरे पूछने पर बुरा नहीं मानेंगे, क्या बराए मेहरबानी आप मुझे एयरपोर्ट पर छोड़ देंगे। इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करके बहुत ही मुअद्दबाना और इज़्ज़त वाला लहजा इख्तियार करके हम फार्मल रिक्वेस्ट करते हैं। इनफार्मल रिक्वेस्ट की मिसालें देखते हैं हम। Do you mind switching off the TV? अगर माइंड ना करो तो टीवी बंद कर दो। Are you free? Can you help me in the kitchen? अगर तुम फ़ारिग हो तो बावर्ची खाने में मेरी मदद कर दो। I wonder if you can help me pack my bags. क्या तुम बैग पैक करने में मेरी मदद कर सकते हो? नेक्स्ट एक्सरसाइज नंबर 11 है। इसमें राइटर कहता है कि फ़र्ज़ कीजिए, suppose you are are at these places and you want to know where you can buy different things. How will you make a formal request? Fill in the empty balloons. ये जो है आपके एग्ज़ाम में भी आ सकता है कि कहता है कि फ़र्ज़ कीजिए आप मुख्तलिफ़ मकामात पर हैं और जानना चाहते हैं कि मुख्तलिफ़ चीज़ें आप कहाँ से ख़रीद सकते हैं। आप रस्मी अंदाज में यानी फार्मल तरीके से दरख्वास्त कैसे करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल आप एट तारिक रोड कराची, आप तारिक रोड कराची में हैं। You want to know where to buy Gul Ahmed fabrics. तो आप जानना चाहते हैं कि गुल अहमद के कपड़े जो हैं आप कहाँ से ख़रीदें, तो आप कैसे पूछेंगे किसी से भी, तो आप कैसे पूछेंगे, कौन सा फ़िक्रा बोलेंगे, किस तरह फार्मल रिक्वेस्ट करेंगे, वो मैं आपको लिखवाता हूँ, आप नोट डाउन कर लें, उसको जहन में भी रख लें। Excuse me comma could you please guide me as where to buy Gul Ahmed fabrics. इस तरह इसका मतलब है माफ़ कीजिए कि आप मेरी रहनुमाई फरमाएंगे कि गुल अहमद के कपड़े कहाँ से ख़रीदूँ। दूसरा है एट रेशम गली हैदराबाद में है आप, you want to know the shop that sells best glass bangles. तो आप कहेंगे excuse me I want to buy nice bangles यानी आप बैंगल्स ख़रीदना चाहते हैं, चूड़ियाँ ख़रीदना चाहते हैं। Do you mind telling me where to buy them इसका मतलब का माफ़ कीजिए, मुझे उम्दा सी चूड़ी, चूड़ियाँ ख़रीदनी हैं, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि कहाँ से ख़रीदूँ? At Liberty Lahore you want to know the way to the famous Khussa khussa shop. आप लिबर्टी लाहौर में हैं और आप जानना चाहते हैं, रास्ता जानना चाहते हैं किसी खुस्सा शॉप, यहाँ से खुस्सा ख़रीद सकें आप। तो आप कहेंगे, sir comma please tell me the exact place where the famous khussa shop is. आगे सवालिया निशान। इसका मतलब होगा, जनाब बराए मेहरबानी मुझे मशहूर खुस्सा शॉप का सही पता बता दें। आगे है, आप जिन्ना रोड क्वेटा में है, you want to know where you can get beautiful Baloch embroidered dress at a reasonable price. तो आप क्वेटा में हैं और बलोची किस्म का जो ड्रेस है वो ख़रीदना चाहते हैं रीज़नेबल प्राइस पे, तो आप कैसे जानेंगे कि वो कहाँ पे है शॉप? तो आप कहेंगे, sorry to bother you, could you please tell me where I can buy beautiful embroidered dresses at reasonable price. आगे सवालिया निशान। तो इसका मतलब होगा आपको तकलीफ़ देने पर माजरत, क्या आप मुझे बताएंगे कि खूबसूरत कशीदाकारी वाले मलबूसात मुनासिब कीमत पर कहाँ से मिलेंगे? एट सदर पेशावर, पेशावर में हैं आप, तो you want to know where you can get the latest variety in Japanese cloth. तो जापानी कपड़े की कहाँ अच्छी वैरायटी आप हासिल कर सकते हैं पेशावर में, तो आप कैसे किसी को पूछेंगे, कैसे फॉर्मल रिक्वेस्ट करेंगे? आप कहेंगे, excuse me, would you mind telling me where to get the variety of latest Japanese cloth. इसी तरह आगे एक्सरसाइज नंबर बारह है, make the right request, you may choose to be formal or informal. इस एक्सरसाइज में भी मुख्तलिफ सिचुएशंस दी गई हैं, उसमें आपने रिक्वेस्ट करनी है किसी बंदे को, फॉर्मल अंदाज में कर लें या इनफार्मल अंदाज में कर लें, लेकिन जो ठीक लगे वो अंदाज़ आप अपना लें। तो ये भी क्वेश्चन पेपर के लिए इम्पॉर्टेंट है, exams के लिए इम्पॉर्टेंट है। इसी तरह के फ़िक्रे आपको आ सकते हैं कि पहला है कि the window is open and you want to want a person sitting close to you to shut it.
खिड़की खुली है और आप पास बैठे शख्स से उसे बंद करने को कहना चाहते हैं, तो कैसे आप उससे रिक्वेस्ट करेंगे, क्या फ़िक्रा बनाएंगे, किस तरह का एक्सप्रेशन इस्तेमाल करेंगे, तो ये आपने लिखना है। इसका जवाब मैं आपको लिखवाता हूँ, आप लिख लें और उसको ज़बानी याद भी कर लें। तो आप कहेंगे उस बंदे को जिससे आप चाहते हैं कि वो खिड़की बंद कर दें, आप कहेंगे could you please shut the window, आगे सवालिया निशान। दूसरा, the bag is heavy and you ask a friend to help you lift it. Bag वज़नी है और आप एक, एक दोस्त है उससे उठाने के लिए मदद को कहते हैं, तो आप कहेंगे Shahid come and help me lift this bag. Shahid आना और मेरी मदद करो इस बैग को उठाने में। तीसरा है जी, the shoe is tight and you ask the salesman to change it. जूता तंग है और आप सेल्समैन से उसे तब्दील करने का कहते हैं, तो कैसे उससे रिक्वेस्ट करेंगे? आप कहेंगे I am sorry but these shoes are too tight, full stop, could you please change them. आगे सवालिया निशान। माजरत चाहता हूँ ये जूते बहुत तंग हैं, क्या आप प्लीज़ इनको तब्दील कर देंगे? इस तरह। You are going away and you want your landlady to take care of your plants. आप कहीं जा रहे हैं और आप अपनी मालिक मकान से कहते हैं कि वो आपके पौधों का ख्याल रखे, तो कैसे आप उससे रिक्वेस्ट करेंगे? आप कहेंगे will you please take care of my plants. Next है five, you have thousand rupees notes and you want the cashier to give you the change. आपके हज़ार, आपके पास हज़ार वाले नोट हैं और आप कैशियर से उसका चेंज लेना चाहते हैं, तो आप कहेंगे do you mind giving me the change of thousand notes. आखिरी है you have got poor marks in the assignment and you want your tutor to reconsider it them. आपकी असाइनमेंट में आपके मार्क्स जो हैं इतने अच्छे नहीं आए, आप अपने ट्यूटर को कहना चाहते हैं कि दोबारा जो है नज़रसानी करें असाइनमेंट पे, तो आप कहेंगे sir could you please give me some more marks in the assignments in the assignment. तो इस तरह ये जो मुख्तलिफ़ सिचुएशंस में आपने किस तरह रिक्वेस्ट करनी है ये आपको पता चल गया होगा। आपने इसको ज़हन में रख लेना है ताकि आपकी तैयारी जो है वो अच्छी हो जाए। इसी तरह आगे एक्सरसाइज नंबर थर्टीन है, What requests would you like to make to these people. इन लोगों से आप किस तरह रिक्वेस्ट करेंगे, ये भी क्वेश्चन इम्तिहान के लिए इम्पॉर्टेंट है। पहली यूनिट जो है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, ज़रा लेंथी है, लंबी है, इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं, लेकिन ये एग्ज़ाम के हवाले से भी इम्पॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। तो एक्सरसाइज नंबर थर्टीन है कि इन लोगों से आप किस तरह रिक्वेस्ट करेंगे। Receptionist in a hotel, hotel के खुश आमदीद टेबल पर बैठा शख्स जो है उसको रिसेप्शनिस्ट कहते हैं, तो उसे आप कैसे रिक्वेस्ट करेंगे? मैं बोलता हूँ, आप लिख लें और उसको ज़ुबानी याद कर लें कैसे रिक्वेस्ट करेंगे। आप कहेंगे Excuse me, where is the toilet. आगे सवालिया फ़िक्रा है तो आगे सवालिया निशान, क्वेश्चन मार्क जिसको कहते हैं। Your uncle, अपने अंकल को कैसे रिक्वेस्ट करेंगे? आप कहेंगे If you are free could you help me in my class project. Your boss at the office, दफ्तर में अपने बॉस, आप कहेंगे Sir please permit me to leave the office for few hours. The hawker who provides newspaper to you, अखबार फेंकने वाले आदमी से क्या कहेंगे आप, कैसे रिक्वेस्ट करेंगे? आप कहेंगे Excuse me, I want to change my newspaper. The lady sitting at a desk in a doctor's clinic, doctor के क्लिनिक पर जो औरत डेस्क पे बैठी होती है उसको कहेंगे Excuse me madam, I want an appointment with the doctor. A stranger on a road, राह में चलते एक अजनबी से आप कैसे दरख्वास्त करेंगे? आप कहेंगे If you don't mind please guide me where is the post office. सवालिया निशान। Your parents, अपने वालदैन से कैसे दरख्वास्त करेंगे?
I wonder if you would allow me to go on this event. A librarian, librarian को आप कहेंगे excuse me, can you please tell me on which shelf this book is placed. Your best friend को, अपने बेहतरीन दोस्त को कैसे दरख्वास्त करेंगे? आप कहेंगे please close the door. Your younger brother, आपका छोटा भाई है, उसको कैसे दरख्वास्त करेंगे? If you are free help me pack, अगर तुम फारग हो तो पैकिंग में मेरी मदद करो। तो इस तरह के आप जुमले इस्तेमाल करके इन लोगों से रिक्वेस्ट्स करेंगे। इसी यूनिट का यूनिट नंबर वन का पार्ट बी है रीडिंग एंड राइटिंग, पढ़ना और लिखना। तो इसमें ये जो पैराग्राफ से शुरू हो रहा है, इसमें हम सीखेंगे कि क्लासिफिकेशन क्या है, क्लासिफिकेशन क्या होती है। क्लासिफिकेशन को उर्दू में हम दर्जा बंदी कहते हैं, यानी कि इस अब हम दर्जा बंदी के बारे में पढ़ेंगे कि दर्जा बंदी क्लासिफिकेशन क्या होती है। दर्जा बंदी क्या है? दर्जा बंदी अशिया को उनके इस्तेमाल के मुताबिक इकट्ठा करने को कहते हैं। अशिया को उनके इस्तेमाल के मुताबिक इकट्ठा करने को कहते हैं। मसलन किताबें, पेंसिलें, शार्पनर वगैरह को आप स्टेशनरी के तौर पर दर्जा बंदी करते हैं उनकी। इसी तरह मटर, बंद गोभी, पालक और गाजरों को हम सब्ज़ी में शुमार करते हैं, उनकी दर्जा बंदी करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। और इसी तरह शैम्पू, साबुन, टूथपेस्ट को हम जिस्मानी सफाई की अशिया में दर्जा बंद करते हैं। इसी तरह ये एक्सरसाइज नंबर फोर है, इसमें कहता है कि ये नीचे किताब की एक शक्ल है, आपकी बुक में ये वाज़े जो है, बुक जो है आपको मिली है open यूनिवर्सिटी की तो की तरफ से, उसमें ये वाज़े होगी। ये बुक की तस्वीर इधर वाज़े नहीं है। कहता है कि किताब में एक दुकान की तस्वीर दी गई है, उसको देखिए और उसमें मुख्तलिफ रैक हैं जिन पर मुख्तलिफ अशिया हैं जो रोज़मर्रा के इस्तेमाल के लिए चाहिए होती हैं। तस्वीर को देखते हुए इन सब अशिया की निशानदेही कीजिए और एक फ़हरिस्त तैयार करें।
एक फहरिस्त बना लें उन सारी चीज़ों की। ये नीचे उन सारी चीज़ों की जो दुकान में मौजूद हैं, उनकी फहरिस्त बनी हुई है। ये लिखी हुई हैं सारी चीज़ें। मैं पढ़ के आपको बता देता हूँ, जैसा कि Swiss Miss lipstick, Rexona deodorant, Elms a place for wedding jewellery, Tikka Kebabs, Chutani Gems, Mod Girl cream bleach, Gillette foam, Italian pizza, Red Dragon Chinese restaurant, Roshi embroidered fabrics, Mister Cook's hot burger and chips, pure leather shoes and wallets, Traditions ultimate in leather goods, art and style clothes for fashionable ladies, Dehat a place for traditional food. तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये लिस्ट है उनकी जो दुकान में मौजूद हैं। तो इसी बुनियाद पे ये एक्सरसाइज नंबर फिफ्टीन है कि where would you find which item, classify the above names in these categories. अब हम इन चीज़ों की हमने दर्जा बंदी करनी है, इनको लहदा लहदा दर्जा बंदी में लिखना है कि रेस्टोरेंट पे कौन सी चीज़ें इनमें से मिलती हैं, कॉस्मेटिक्स की कौन कौन सी चीज़ें हैं उनको कॉस्मेटिक के नीचे दर्जा बंदी करनी है, ज्वेलर्स के पास से कौन कौन सी चीज़ें मिलती हैं उनको इसके ज्वेलर के नीचे लिखना है। इसी तरह लेदर शॉप से कौन सी चीज़ें मिलती हैं उनको यहाँ पे लिखना है। शूज़ वाले पोर्शन में शूज़ से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं उनको लिखने हैं, और फैब्रिक कपड़े के रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनको फैब्रिक के नीचे उनकी दर्जा बंदी करनी है चीज़ों की। इसको कहते हैं क्लासिफिकेशन। तो रेस्टोरेंट में आपको कौन कौन सी चीज़ें मिलेंगी इस लिस्ट में से। इटालियन पिज़्ज़ा आप नोट डाउन कर लें, लिख लें, ताकि अगर यही लिस्ट आ जाए और आपको कहा जाए कि इनकी दर्जा बंदी करें, क्लासिफिकेशन करें, और इसी तरह ये कॉलम बने हुए हों, टेबल बना हुआ हो, तो आप आसानी से कर लें। आप इनको नोट डाउन कर लें और जहन में भी रख लें। रेस्टोरेंट्स में मिलेंगे जी इटालियन पिज़्ज़ा, देहात, mister cooks, Tikka kebabs, red dragon. Cosmetics में Swiss Miss lipsticks, Mod Girl cream, Rexona deodorant, Gillette foam. इसी तरह ज्वेलर्स में अलमस, चुटानी।
लेदर शॉप में प्योर लेदर ट्रेडिशंस, शूज़ में प्योर लेदर शूज़, फैब्रिक में आर्ट एंड स्टाइल और आरुषि। इस तरह ये चीज़ों की लिस्ट जो है इसकी दर्जा बंदी के मुताबिक इस तरह ये चीज़ें जो हैं इनकी दर्जा बंदी होगी। तो ये आपने लिख लेना है और ज़हन में भी रख लेना है। नेक्स्ट है, कहता है कि रीड दिस टेक्स्ट, ये टेक्स्ट पढ़ें। I am Tuba and I am getting married on the 20th of next month. I need to buy a few things that will help me start my married life, but at the same time I am against the tradition of giving jahez, and so I have asked my parents not to spend a lot of money on buying things for me. I have decided to buy only 5 nice and practical dresses, a couple of nice pairs of shoes, and few items such as lipsticks, perfume, hair dryer, shampoo, etc. My parents have asked me to choose 2 gold sets and 4 gold bangles, and I think these will be okay. I also need to buy a mattress, a quilt, a pair of bed sheets, and some pillow covers and a couple of warm blankets. I also need to buy one dinner set, a tea set, a water set. My mother thinks I should also buy cooking pots and pans as well, but I don't think so, as surely my in-laws have these things. I am not buying any furniture because my in-laws have a house full of them. I need one more item, and that is a small tape recorder because I love listening to music. So you see, I am trying to buy only selected items that I think are just perfect to start a new life. इसमें एक लड़की है तूबा और कहती है कि ट्वेंटियथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, अगले महीने की 20 को कहती है कि मेरी शादी है और मुझे कुछ चीज़ें जो हैं उनकी ज़रूरत है ताकि मैं अपनी इज़दवाजी ज़िंदगी जो है शुरू कर सकूं। कहती है कि मैं जहेज़ के ख़िलाफ़ हूँ और लेकिन मैंने पेरेंट्स को कहा है कि ज़्यादा ख़रीदारी पे पैसे खर्च ना करें और सिर्फ़ चंद चीज़ें जो हैं कहती है कि मैंने ख़रीदने का फ़ैसला किया है, कुछ ड्रेसेस, कुछ nice pairs of shoes, lipsticks, perfume, hair dryer, shampoo, gold sets, bangles, mattress, quilt, pair of bed sheets, pillow covers, warm black blankets, dinner set, tea set, water set, pans, और फर्नीचर कहती है कि मैं नहीं ख़रीदूँगी। कहती है कि सिर्फ ये चीज़ें जो हैं ये मैंने ख़रीदने का इरादा किया है। तो इसी की बुनियाद पे ये एक्सरसाइज नंबर सिक्सटीन है कि कहता है कि आप बताएं कि आपके ख़याल में तूबा को किन दुकानों में जाना चाहिए जिन अशिया की उसने फ़हरिस्त तैयार की है उसके लिए उसको किन शॉप शॉप्स पे जाना चाहिए। तो कौन कौन से आइटम्स वो ख़रीदना चाहती है। पहला आइटम वो ख़रीदना चाहती है ड्रेस। आइटम्स के नीचे आप ड्रेस लिख लें। उसके बाद शॉप्स किस पे जाएगी, गारमेंट शॉप पे जाएगी। लिपस्टिक, परफ्यूम, कॉस्मेटिक शॉप पे जाएगी ख़रीदने के लिए। डिनर सेट क्रॉकरी शॉप पे, टी सेट, वाटर सेट ये भी क्रॉकरी शॉप से मिलेगी, बर्तनों वाली दुकान से उसको मिलेंगे। गोल्ड सेट्स ज्वेलर्स शॉप पे जाएगी। मैट्रेसेस, क्विल्ट यानी गद्दा, चादर, बेडशीट, ब्लैंकेट, पिल्लो, ये चीज़ें बेडिंग स्टोर जो है उससे उसको मिलेंगी। तो इस तरह आपने तमाम चीज़ें, हमने तकरीबन कोई चीज़ नहीं छोड़ी, एक एक चीज़ को टच किया है, डिटेल में पढ़ा है, ताकि आपकी तैयारी जो है वो अच्छी हो जाए, हर चीज़ की आपको समझ आ जाए। अगर किसी चीज़ की समझ ना आए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। अगर किसी चीज़ की समझ नहीं आई तो वीडियो को दोबारा देख लें, बार बार देखने से आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लें, ताकि आने वाली वीडियो जो हैं वो आपको मिलती रहें और आपकी अच्छी तैयारी होती रहे और आप कामयाब होते रहें। तो ये था आज का lecture. Thank you so much.